Hello friends, welcome to my study sheet channel. दोस्तों, आज मैं Volleyball Skill Test के बारे में बता रही हूँ। दोस्तों, इसके अंतर्गत दो टेस्ट आते हैं, Russell Lange volleyball test and Brady volleyball test. इन दोनों के बारे में जो इम्पोर्टेंट है वो बातें बताऊंगी। दोस्तों, यदि आप फिजिकल एजुकेशन के किसी भी एग्जाम्स, कॉम्पिटिटिव एग्जाम, चाहे हो TGT, PGT, KVS, NVS, LT हो, उसके सिलेबस के अकॉर्डिंग आप प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो मेरे चैनल पे सभी वीडियोज सिलेबस के अकॉर्डिंग है। उन सब वीडियोज को वॉच करके आप अपने प्रिपरेशन को बेहतरीन कर सकते हैं। एंड दोस्तों, डेली बेसिस पे प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन सीरीज दिए जा रहे हैं, उसका प्रैक्टिस करना न भूलिएगा। तो दोस्तों, चलिए जानते हैं आज के टॉपिक Volleyball Skill Test के बारे में। दोस्तों, Volleyball Skill Test के अंतर्गत दो टेस्ट आते हैं, Russell Lange volleyball test and Brady volleyball test. इसको याद करने का दोस्तों छोटा सा ट्रिक है, आरबी चालीस पैंतालीस महिला पुरुष। क्या ट्रिक है? आरबी चालीस पैंतालीस महिला पुरुष। आरबी से मतलब आर से रसल लेंज Volleyball Test, चालीस से मतलब इसको उन्नीस सौ चालीस में बनाया गया और महिला का मतलब ये महिला के लिए बनाया गया है, छात्राओं के लिए। एंड बी से मतलब Brady Volleyball Test, पैंतालीस से मतलब ये पैंतालीस में उन्नीस सौ पैंतालीस में बनाया गया और पुरुष से मतलब ये पुरुषों के लिए बनाया गया। ठीक है, आरबी चालीस पैंतालीस महिला पुरुष। ठीक है, अब इन दोनों के बारे में डिटेल में समझते हैं। दोस्तों, पहला है रसल लेंज Volleyball Test. दोस्तों, इसको उन्नीस सौ चालीस में नाओमी रसल तथा एलिजाबेथ लंज ने बनाया। किसके लिए बनाया? जूनियर हाई स्कूल गर्ल्स के लिए। इसका पर्पज क्या होता है दोस्तों? यह जूनियर हाई स्कूल गर्ल्स के जनरल वॉलीबॉल प्लेइंग एबिलिटी के अंतर्गत सर्विस और बॉलिंग क्षमता को मापना इसका पर्पज है, उद्देश्य है। इस परीक्षण में दो टेस्ट बैटरी यानी दो टेस्ट आइटम्स का प्रयोग किया गया है। पहला सर्विस टेस्ट, दूसरा बॉलिंग टेस्ट। तो इसमें सबसे पहले हम सर्विंग टेस्ट के बारे में बात करेंगे। सबसे पहले देखेंगे इसका पर्पस क्या है सर्विस टेस्ट का, कि वॉलीबॉल में सर्विस करने की क्षमता को मापना, मेजर करना इसका पर्पज है। और इस किसके लिए, इसमें इक्विपमेंट क्या होता है? इसमें वॉलीबॉल कोर्ट होता है, मेजरिंग टेप होता है, लिम्ब पाउडर यानी कि पाउडर होता है लाइन बनाने के लिए, दस वॉलीबॉल होता है, अब बात करते हैं सर्विस एरिया कैसे बनाएंगे। तो दोस्तों सबसे पहले वॉलीबॉल कोर्ट होगा, उस कोर्ट की तरफ अंतिम रेखा से पाँच फीट की दूर, दूरी पर नेट की तरफ एक रेखा खींचेंगे जो कि अंतिम रेखा के समानांतर होगी। फिर नेट लाइन के दोनों तरफ साइड लाइन से पाँच पाँच फीट दूरी पर एक और रेखा खींची जाएगी जो कि साइड लाइन की समानांतर होगी। यह रेखा नेट लाइन से लेकर पहले खींची गई पाँच फीट की लाइन तक जाएगी। फिर नेट लाइन से साढ़े बारह फीट की दूरी पर एक अन्य रेखा खींचेंगे जो कि अंतिम रेखा के समानांतर होगी। इस प्रकार कुल सात खाने बन जाते हैं और प्रत्येक खाना का अंक निर्धारित किया जाएगा। बीच की सभी खानों में ऑड नंबर यानी विषम संख्या और साइड के सभी खानों में इवन नंबर यानी सम संख्या होगा। दोस्तों अब बात करते हैं इसको कराया कैसे जाता है, टेस्ट एडमिनिस्ट्रेशन यानी प्रोसीजर क्या है। तो सबसे पहले प्रतिभागी को सर्विस एरिया से दूसरे तरफ के कोर्ट में नेट के ऊपर से सर्विस करनी होती है। अंडर हैंड व ओवर हैंड किसी भी प्रकार से सर्विस कर सकती है। सबसे पहले छात्रा अंतिम रेखा के पीछे खड़ी हो जाती है। फिर परीक्षक द्वारा गो का संकेत मिलते ही वह सर्विस करना स्टार्ट कर देती है। इसमें दो ट्रायल दिए जाते हैं, प्रत्येक ट्रायल में दस सर्विस करने का मौका दिया जाता है। अब बात आती है स्कोरिंग की, तो स्कोरिंग कैसे किया जाता है। तो दोस्तों सर्विस द्वारा गेंद जिस खाने में गिरेगी तो उस खाने के पहले से जो अंक लिखे गए हैं वो अंक दिए जाते हैं। यदि सर्विस कोर्ट से बाहर होती है या खराब हो जाती है तो शून्य अंक दिया जाता है। यदि गेंद रेखा पर गिरती है तो अधिकतम अंक वाला अंक दिया जाता है। दस सर्विस में कुल अर्जित किए हुए अंक ही उसका स्कोर होगा। एंड दोनों ट्रायल में जो बेस्ट स्कोर होगा, बीस में दोनों ट्रायल में बेस्ट स्कोर ही उसका स्कोर माना जाएगा। तो दोस्तों ये था Russell Lange volleyball test के अंतर्गत सर्विस टेस्ट। अब बात करते हैं इसके अंतर्गत बॉलिंग टेस्ट की। दूसरा है इसका Russell Lange volleyball test में बॉलिंग टेस्ट। इसमें क्या करेंगे कि इसमें जो इक्विपमेंट होगा सब वही होगा। एंड सबसे पहले दीवार पर साढ़े सात फीट की ऊंचाई पर एक दस फीट लंबी रेखा खींचेंगे जो कि जमीन के समानांतर होगी। फिर दस फीट लंबी एक और जमीन पर रेखा खींचेंगे जो दीवार से तीन फीट की दूरी पर होगी। ये तो आपका टेस्ट एरिया बन गया। अब बात करते हैं प्रोसीजर की, टेस्ट एडमिनिस्ट्रेशन की, कि कैसे कराया जाएगा। तो सबसे पहले छात्रा जमीन पर तीन फीट की दूरी पर बनी रेखा जो स्टार्टिंग लाइन है उसके पीछे खड़ी हो जाएगी। फिर परीक्षक द्वारा गो का संकेत मिलते ही छात्रा को दीवार पर साढ़े सात फीट की ऊंचाई पर बनी रेखा के ऊपर बॉली करनी होगी। बॉली के दौरान छात्रा यानी स्टूडेंट केवल अपनी उंगलियों का ही प्रयोग कर सकती है। इसमें स्टूडेंट को लगातार 30 सेकेंड तक वॉली करनी होगी होती है और तीन ट्रायल दिए जाते हैं। प्रत्येक ट्रायल के बीच में 30 सेकेंड का रेस्ट। यदि वॉलीबॉल छात्रा के कंट्रोल से बाहर हो जाती है तो उसे वह तुरंत उठाकर फिर से वॉली शुरू कर देती है। इस दौरान उसका समय बंद नहीं किया जाता है। अब बात आती है स्कोरिंग की। तो स्कोरिंग में दोस्तों 30 सेकेंड में किए गए वैध वॉली को गिना जाता है, यानी 30 सेकेंड में से छात्रा साढ़े सात फीट की ऊंचाई पर बनी रेखा के ऊपर अपनी उंगलियों का प्रयोग से जितने टप्पे लगाएगी उसको गिना जाता है। अंत में जोड़कर नोट कर लिया जाएगा और इस प्रकार तीन ट्रायल में से जिस ट्रायल में अधिकतम अंक अर्जित करेगी उसका स्कोर माना जाएगा। तो दोस्तों ये था रसल लेंज Volleyball Test के अंतर्गत सर्विंग एंड बॉलिंग टेस्ट। अब बात करते हैं दूसरा Volleyball skill test में आता है Brady volleyball test. Brady volleyball test को 1945 में जॉर्ज एफ ब्रेडी ने कॉलेज के पुरुष छात्रों के लिए बनाया था और इसमें इन्होंने टोटल 537 कॉलेज के वॉलीबॉल स्टूडेंट को लेकर बनाया था, जिसमें से पाँच सौ सैंतीस में से सैंतीस स्टूडेंट में 522 कॉलेज छात्र से थे एंड 15 वाईएमसीए एक्सपर्ट प्लेयर्स थे।
इसका पर्पज था दोस्तों जनरल वॉलीबॉल प्लेइंग एबिलिटी के अंतर्गत बॉलिंग क्षमता मापना। इसमें इक्विपमेंट सब वही प्रयोग किया जाता है। अब बात करते हैं इसके टेस्ट एरिया की कि कैसे बॉलिंग क्षमता मापा जाता है। तो इसमें दीवार से साढ़े ग्यारह फीट ऊंचाई पर एक टेस्ट एरिया बनाएंगे आयताकार, जो जिसकी लंबाई पाँच फीट और चौड़ाई तीन से चार फीट होगी और इसमें एक मिनट टाइम दिया जाएगा। अब बात करते हैं कैसे इसका प्रक्रिया किया जाएगा। तो दोस्तों, दीवार पर बने हुए टेस्ट एरिया पर वॉली करनी होती है, यानी गेंद मारना होता है। लगातार एक मिनट तक ठीक प्रकार से की गई वॉली को ही काउंट किया जाता है। ठीक प्रकार की वॉली वही होगी जिसमें उंगलियों का प्रयोग करेगा, थ्रो नहीं करेगा, गेंद को होल्ड नहीं करेगा। यदि गेंद दीवार पर टिप नहीं करती है तो वॉली वैध नहीं मानी जाएगी और काउंट नहीं होगा। वॉली के दौरान यदि गेंद छूट जाती है या गिर जाती है तो पुनः गेंद पकड़ना वॉली शुरू कर दे, पकड़कर पुनः गेंद पकड़कर वॉली शुरू कर देनी चाहिए, क्योंकि उसका समय काउंट होता रहता है, समय बंद नहीं होता है। और इसमें दो ट्रायल दिए जाते हैं। स्कोरिंग कैसे होगा दोस्तों? एक मिनट, एक मिनट में सही प्रकार से की गई वॉली की संख्या को ही माना जाएगा और दो ट्रायल जिसमें सबसे ज्यादा अंक प्राप्त होगा होता है वही उसका सर्वोत्तम स्कोर होता है। एंड दोस्तों, इसमें क्लिफ्टन ने उन्नीस सौ बासठ में कुछ परिवर्तन किए हैं। क्लिफ्टन ने इसमें उन्नीस सौ बासठ में चार परिवर्तन किए हैं। कौन कौन से चार परिवर्तन? सबसे पहला परिवर्तन की इसमें दीवार के साढ़े ग्यारह फीट की ऊंचाई पर उस होता था तो इसको साढ़े ग्यारह फीट से साढ़े सात फीट की ऊंचाई पर टेस्ट एरिया को कर दिया। और टेस्ट एरिया जो था उसके लंबाई पाँच फीट से बढ़ाकर दस फीट कर दिया और चौड़ाई तीन से चार फीट ही रहा। और तीसरा चेंजिंग किया, रीस्टार्टिंग लाइन बनाया दीवार से साढ़े दीवार से सात फीट की दूरी पर और समय एक मिनट से घटाकर तीस सेकेंड टाइम कर दिया। ठीक है, तो दोस्तों ये था Volleyball Skill Test के अंतर्गत Russell Lange volleyball test and Brady volleyball test. इसमें क्वेश्चंस इसी प्रकार से पूछता है दोस्तों कि रसल लेंज टेस्ट या Brady Volleyball Test किससे संबंधित है या किसने बनाया, कब बनाया, किस लिए बनाया, महिला के लिए बनाया कि पुरुष के लिए, कि छात्र के लिए, कि छात्रा के लिए, ये क्वेश्चंस पूछा जाता है। तो I hope कि दोस्तों ये टेस्ट Volleyball Skill Test आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा, आप नहीं भूलेंगे। तो दोस्तों इसके अलावा tennis skill test, badminton skill test, hockey skill test next video में आएगा जल्द ही। तो दोस्तों वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। ये वीडियो कैसा लगा कमेंट में जरूर बताइए। एंड पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे जो भी मैं नया वीडियो अपलोड करूंगी उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय।